बात करेंगे Raipur की, जहाँ MIC की बैठक में बड़ा फैसला लिया गया है। Housing Tax के बढ़े ब्याज को निरस्त कर दिया गया है। टैक्स को लेकर चक्रवृद्धि ब्याज लेने का फैसला रद्द किया गया। बिना एनओसी के अब जमीनों की रजिस्ट्री नहीं होगी। आवारा कुत्तों, मवेशियों और मच्छरों से मुक्ति मिलेगी। बजट में अलग-अलग इसका प्रावधान भी होगा। तो MIC की बैठक में यह बड़ा फैसला लिया गया है।
प्रधानमंत्री आवास योजना में जो घर में रह रहा है, एक जो छोटा घर बना के रह रहा है, आज उसके घर में भी लाख डेढ़ लाख रुपए का टैक्स अगर वो नहीं पटाया है तो चक्रवृद्धि ब्याज के माध्यम से उसका टैक्स आ रहा है। आज की मेयर इन काउंसिल की बैठक में चक्रवृद्धि ब्याज पूरे तरीके से खत्म कर दिया गया है। अब जो बजट, अब जो राजस्व लिया जाएगा, अब जो टैक्स लिया जाएगा, वो सामान्य तरीके से जैसा आप पहले पटाते थे उसी तरीके का टैक्स अब आपको पटाया जाएगा।
तो MIC की बैठक में बड़ा फैसला लिया गया है। इसके अलावा आपको बता दें कि इस फैसले के तहत Housing Tax के बढ़े ब्याज को निरस्त किया गया है। युगल तिवारी संवाददाता साथ जुड़ गए हैं। युगल, MIC की इस बैठक में क्या फैसला लिया गया, विस्तार से बताइए।
जी देखिए, MIC की आवश्यक बैठक आज आहूत की गई थी और उस बैठक में तीन महत्वपूर्ण निर्णय लिए गए हैं और जिसमें जो चक्रवृद्धि ब्याज जो टैक्स पर लगता था उसे पूरी तरह से समाप्त कर दिया गया है और इससे आम जो, आ, जो नागरिक हैं, रहवासी हैं, उन्हें एक बड़ा फायदा इससे कहा जा सकता है। मच्छर से मुक्ति दिलाने के लिए निगम ने विशेष प्लान बनाया है। उसके साथ ही साथ जो आवारा कुत्ते हैं, आवारा मवेशी हैं, उनकी संख्या लगातार बढ़ती रही है और इस तरह के दुर्घटनाएं भी होती रही। डॉग बाइट की जो घटना है वो लगातार घटती रही। तो आवारा कुत्तों के बधियाकरण को लेकर के अभी व्यवस्था की गई है और इन सभी के लिए अलग-अलग से जो है मदों का प्रावधान होगा और बाकायदा बजट में इसका प्रावधान किया जाएगा। तो ये कहा जा सकता है। इसके अलावा एक महत्वपूर्ण निर्णय ये भी लिया गया है कि जो सिटी बस का जो टेंडर था उसे भी निरस्त कर दिया गया है और इसकी प्रमुखता से खबर News18 ने दिखाई थी और इसे News18 के खबर का बड़ा असर कहा जा सकता है। टेंडर जो धांधली हुआ था उसके बाद ये जो टेंडर की जो प्रक्रिया थी उस पर धांधली बरती गई थी, उसे भी निरस्त कर दिया गया है और इस आवश्यक MIC की बैठक में ये महत्वपूर्ण है वो निर्णय लिए गए हैं। तो ये कहा जा सकता है कि आम जनता के लिहाज से एक
ठीक है युगल, अगर आसान भाषा में चक्रवृद्धि ब्याज को समझें तो आ, क्या कहा जाएगा इसे? इसे लाने की नौबत क्यों आती है?
भी, किसी भी यहाँ पे जो आम जो लोग हैं उनके अगर कोई कर बकाया है और कर वो एक साल या दो साल तक नहीं पटाते थे तो उस पर चक्रवृद्धि ब्याज लगता था। मतलब यही है कि सिंपल छोटे से 1200 स्क्वायर फीट के अगर मकान है और उनके कर 5000 बचा है तो उसके लाखों में जो टैक्स है वो हो जाता था, वो चक्रवृद्धि ब्याज निगम लगाती थी। अब वो चक्रवृद्धि ब्याज जो टैक्स था उसे पूरी तरह से ख़त्म कर दिया गया है। तो मतलब यही है जो टैक्स होगा वही टैक्स है वो सीधा पे करेंगे। इससे जो भारी भरकम जो टैक्स आता था निगम से उसे राहत मिलेगी और आसानी से जो कर पटाए जा पटाएंगे तो निगम की आय है वो भी बढ़ेगी।
जी
जी।
बहुत शुक्रिया युगल जानकारी साझा करने के लिए। और इसी के साथ खबरों में आगे बढ़ेंगे और।